प्यारे दोस्तों नमस्कार, आज हम बात करेंगे वेरिकोसिल के बारे में, अगर आपको वेरिकोसिल है और आप इसको बिना सर्जरी के ठीक करना चाहते हैं, तो आप मेरे इस वीडियो को अंततक देखें, आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि आप बिना सर्जरी के वेरि वेरिकोसिल हो गया है इसके बहुत से कारण होते हैं जोट लगने चाहिए जटका लगने से वेरिकोसिल हो जाता है इसमें नीली नीली नसे फूल जाती है अब यह छे तरह का होता है माइड वेरिकोसिल वेरिकोसिल फर्स्ट ग्रेड वेरिकोसिल सेकंड ग्रेड वेरिकोसिल whereoc permia, varicocyl fourth grade और whereococyl fifth grade जैसे जैसे ये ये varicoicile की grade बढ़ती है और ये एक बार शुरू होने के बाद धीरे धीरे बढ़ता चला जाता है उजैसे जैसे इसके grade बढ़ती है वैसे वैसे स्भस्याई भी बढ़ती चली जाती है इस पे न पूनसकता सकती है निल शुकरानों हो जाते हैं हैजुस्पर्मिया हो जाता है ओलिगोस्पर्मिया हो जाता है यानि कि कम शुकरान हो जाते हैं इरेक्टर डिस्फंक्शन हो जाता है प्री मैच और इजेकुलेशन की प्रावल्म हो जाती है दीरे दीरे आपके गुपतंग भी कमजोर हो जाते हैं अगर आपको वेरिकोसिल हो गया है और आप किसी भी डॉक्टर के बाद जाते हैं तो आपको सर्जिरी कराने की सला देते हैं सर्जिरी या माइक्रो सर्जिरी करने से वेरिकोसिल ठीक नहीं होता और ये सर्जरी करने के बाद दुबारा हो जाता है क्योंकि सर्जरी करने से नसो के वाल ठीक नहीं होते सिर्फ क्लोड्स को निकाला जा सकता है और जब तक नसो के वाल ठीक नहीं होंगे वेरिकोसिल ठीक नहीं होगा अगर आप इसको जड़ से ठीक करना चाहते हैं तो इसका एक मात्र आईवेदिक इलाज है अगर आपको वेरिकोंसील हो गया है आप अपनी रिपोर्ट मेरे नीचे दिएके नंबर पर वर्टसप करें कॉल करें मैं आपको रिपोर्ट देखने बाल सही प्रामर्श देपांगा और उसका उचित इलाज कर पाएंगे दन्यवाद जय बारत जय आईवेद